हलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसकी वज़े से आज की लड़किया या लड़के बहुत परिशान रहते हैं। हमारे इंडिया में बहुत सयसे लोग हैं जिनकी ख्वाईस होती है कि उनकी हाई 5 foot 7 inch या 18 inch हो बट 20% लोगों की हाईट 5 feet 18 inch होती है यानि 5 foot 8 inch और हमारे इंडिया में लगभग 50% लोगों की हाईट 5 feet 5 inch से भी कम है और उन्हें अपनी हाईट बढ़ाने के लिए बहुत सारी दवाईयां खानी पड़ती हैं एक्सेसाइस करना पड़ता है और उनको सही से रिजल्ट भी नहीं मिलता तो आज मैं आप सबको बताऊंगी कि कैसे घरेलू नुसकों से आप अपनी लंबाई बढ़ा सकते हैं वो भी सिर्फ कुछ समय में अगर आपकी हाइट की वज़े से आपका मजाग बनाया जाता है या आपके दोस्त सिर्फ आपकी हाइट की वज़े से आपके साथ उतने घुल मिल नहीं पाते तो आज मैं आपको बताऊंगी कि डॉक्टर के पास भी हाइट बढ़ाने के ऑप्शन्स नहीं है या यू कहले कि अंगरेजी दवाईयों में हाइट बढ़ाने यानि लंबाई के लिए कोई दवाई नहीं है परन्तो मैं आपको बता दूँ कि हमारे आयुरवेद में एक से अनेक उपाई है जिससे आप बस कुछी दिनों में अपनी हाइट यानि लंबाई बढ़ा सकते है और अपने कम हाइट को लेकर मजाग बनने से बच सकते है तो आईए दोस्तो मैं आपको बताती हूँ आयुरवेद का पहला नुसका इसके लिए हमें चाहिए अस्वगंधा पौडर मिस्री और दूद हमें अस्वगंधा पौडर में मिस्री मिला कर रोजाना सुब और शाम आधा चमच दूद की साथ मिला कर पीने से आप अपनी रुकी हुई हाइट यानी लंबाई को बढ़ा सकते हैं दोस्तो मैं आपको गैरेंटी के साथ कहती हूँ कि इस नुसके के निरंतर इस्तिमाल से आप पा सकते हैं अपनी बढ़ती हाइट दोस्तो अब मैं आपको बता खजूर और घी इन सब को समान मात्रा में मिलाकर एक मिस्रन तयार करना है इस मिस्रन को रोजाना, सुब़, शाम, एक एक चम्मच, निरंतर 30 दिनों तक उप्योग करने से आपकी रूकी हुई हाइट बढ़ने लगेगी और आप पा सकते हैं अपनी लंबाई दोस्तों मैं आपको बताऊंगी कुछ और आयुर्वेदिक उपाई जिससे आप अपनी रूकी हुई हाइट यानि लंबाई को बढ़ा सकते हैं और अपना कम हाइट की वज़े से मजाग होने से भी बच सकते हैं दोस्तों मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा उपाई जो बहुत ही सरल और बहुत ही सफल उपाई है आपको रोजाना सुद्ध देशी घी की बनी जलेबी दूद के साथ रोजाना सुब़ शाम खानी है ऐसा करने से आप बहुत जल्द अपनी बढ़ती हाइट पा सकते हैं मैं आपको एक और सरल उपाई बताऊंगी इसके लिए चाहिए प्यास और गुड रोजाना प्याज के रस में गुड मिलाकर सुब़ शाम खाने से आप पा सकते हैं अपनी बढ़ती हाइट दोस्तों ये तो थे कुछ आईरवेदिक उपाई जिससे आप अपने हाइट बढ़ा सकते हैं आज मैं बताऊंगी आपको कुछ ऐसे परहेज जिससे आप इस हाइट की परेशानी से भी मुक्ति पा सकते हैं दोस्तों हमें रोजाना दोपेहर में नहीं सूना चाहिए अगर हम दोपेहर में सूते हैं तो ऐसा करना हमारे लिए गलत होगा दोस्तों गर्म रोटी के साथ ठंडा पानी या दूद या कोई भी ठंडी चीज नहीं लेनी चाहिए इससे हम अपनी बढ़ती हाइट को यानि लंबाई को रोकते हैं हमें सुबह से शाम तक कम से कम चार से पाँच लिटर पानी पीना चाहिए ऐसा करने से हम अपनी लंबाई को बढ़ा सकते हैं दोस्तों आप अपने खाने पीने का ध्यान रखे जिससे आपको कब्ज ना हो कब्ज होने से भी आप अपनी हाइट को बढ़ने से रोक सकते हैं दोस्तों अगर आप इन नुसकों और इन तरीकों को यूज करते हैं तो मैं आपको गारेंटी के साथ कहती हूँ कि आप अपनी कम हाइट की वज़े से बनते मजाग से बच सकते हैं और पा सकते हैं एक अच्छी हाइट। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, मैं फिर मिलूंगी आपकी प्राब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ, मैं फिर मिलूंगी आपसे कुछ नए-ने घरेलू उपाय के साथ, जिससे आप अपने प्राब्लम से छुटकारा पा सकते हैं, तब तक के लिए हल्दी रह रहे, फिट रहे, खुश रहे, थैंक यू